अठारो आगस्ट, पिसले चोपिस कोंटा में वरिशा में शाभी जगा में हलका से मुध्धम बारिश, हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल एक दो जगा करके मेनी डिस्टिक्स में हुआ है, हाइस्ट बारिश था तेलकोई में के ओंजार डिस्टिक्स में 182.6 mm, उसका बाद कोटोग डिस्टिक्स का बांकी में 182.0 mm, बोलंगे डिस्टिक्स का गूर्विला में 139.8 mm, पूरी डिस्टिक्स का पिपली में 122.0 mm, हमारा भूबनेश्टर सीटी में भी रेनफॉल हुआ है 63.8 mm, स्टेट अभरेज रेनफॉल हमारा था 32.1 mm, शाह भी कोता है 12.8 mm, तो साथ वेस्ट मॉंशन एक्टिव था, अभी हमारा लो प्रेशार एरिया जो है नौर्थ वेस्ट बेअब बेंगल, एड्राणिंग उरिशा, नौर्थ उरिशा और वेस्ट बेंगल कोस्ट का पास में है, तो इसका प्रोभाब में नेक्स 24 आवर्स तक हमारा सभी जागा में बारिश, हेवी तो भेरी हेवी रेनफॉल भी मेनी डिस्टिक्स में होने का चांसेस है, हेवी तो भेरी हेवी रेनफॉल का वर्णिंग जो है कलाहंडी, कंदावाल, बुलांगीर, बोध, अंगुल, धिनकेनाल, क्योंज़, देवगार, सुंदरगार, श्रमपूर, श्रमबलपूर, जाष्रीकुदा, वरगार डिस्टिक्स में और बाकी आवर भी डिस्टिक्स म हेवी रेनफॉल एक दो जागा करके हो सकता है, फिर कल से रेनफॉल एक्टिविटी रेडियूस हो जाएगा, कल केवल एक दो डिस्टिक्स में जैसा नवरंगपूर, नौपरा, वरगार, जाष्रीकुदा, शुंदरगार में एक दो जागा में हेवी रेनफॉल हो सकता है, बाकी डिस्टिक्स में हलका से मुध्धम बारिश मेनी प्लसेस में रहने का चांसेस है फिर 20th से 20th, 21st, 22nd, 20 से 22 तक रेंजफल अक्टिविटी कमी रहेगा केवाल स्काटाड वे में हलका से मुध्धम बारिश होने का पसिबिलिटी है अधिकत अथ्यफाइं भीजिट करनतु आम वेबसाइट www.gonjamsamacha.com